Hello and welcome to Prince Civil Services YouTube channel. My name is Doctor Sanchit. आप सभी का स्वागत है Prince Civil Services के यूट्यूब चैनल पे। ये वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं दैट बहुत ही इंपॉर्टेंट notification जारी हो चुका है UPSC के द्वारा। हम सबको पता है 28th May को UPSC कंडक्ट करवा रहा है Civil Services Prelims Exam और उसी के रिगार्डिंग आपका एडमिट कार्ड्स इशू हो चुके हैं। सो इस वीडियो में हम देखेंगे एडमिट कार्ड डाउनलोड कैसे करना है, क्या लिंक है उसका और what are the important instruction, आपको किन चीजों का ध्यान रखना है examination hall में और साथ ही साथ डाउनलोड करते वक्त क्या चीज देखना है and so on. So I will tell you step by step कैसे पहुंचना है, आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो सिंपली आप U P S C dot gov dot in पे जाएं और वहां पे आपको ओपनिंग पेज पे ही इंफॉर्मेशन मिल जाएगी e admit card civil services prelim exam 2023। Simple first page पे ही आपको ये इंफॉर्मेशन है और इस पे आप क्लिक करेंगे then you will reach the link further down, जहां से आप क्लिक करके आगे पहुंचेंगे और आपको लिंक मिलेगा डाउनलोड करने के लिए। एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं दैट बहुत सारे एस्पिरेंट यहाँ पे होते हैं, बहुत सारे लोग फॉर्म भरते हैं। सो, यहाँ पे उन्होंने डेट मेंशन कर दिया है कि 8 मई से लेके 28 मई तक आप डाउनलोड कर सकते हैं। But I will just suggest people that aspirants के please do not wait till the end, end तक वेट मत कीजिए क्योंकि देर में भी ट्रैफिक और साइट हैंग हो सकता है, वैसे तो नहीं होता but chances are there due to the rush. तो आप please please as soon as possible हो सक, जितना हो सकता है डाउनलोड करें एडमिट कार्ड को और प्रिंट आउट ले लें अपने एडमिट कार्ड का। और साथ ही साथ सेंटर के बारे में जो इंफॉर्मेशन आपको गैदर करनी है, many of the people are from outside, उनका शहर में नहीं होता सेंटर, तो उनको प्रॉब्लम ना आए, तो इसीलिए पहले आप सबसे पहले अपने सेंटर के बारे में जानकारी जुटा लीजिए, कहाँ लोकेशन है, कैसे पहुंचना है एंड सो ऑन। सो आप इस पेज पे आएंगे तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है एडमिट कार्ड के लिए। उसके बाद एक पेज खुलेगा इंस्ट्रक्शंस के लिए। सबसे इंपॉर्टेंट पेज है ये, examination hall में आपको क्या करना है क्या नहीं, this is dos and don'ts. तो यहाँ पे मैं आपको मोटी-मोटी बात बता देता हूँ। सिंपली जैसे ही आप डाउनलोड करते हैं अपना e admit card, तो सबसे पहले आप चेक करेंगे दैट आपका नेम, आपकी जो इंफॉर्मेशन है पर्सनल इंफॉर्मेशन, वो बिल्कुल ठीक है, because अगर वो गलत है तो बाद में बहुत दिक्कत आने वाली है, इसलिए चेक कर लीजिए दैट उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर प्रॉब्लम है तो आप UPSC से इमीडिएटली कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको examination hall में एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट लेके जाना है। प्लीज रिमेंबर, UPSC आपको पर्सनली एडमिट कार्ड सेंड नहीं करेगा, e admit card इशू होंगे, हो चुके हैं और उसका आपको प्रिंट आउट निकलवाना है। और साथ ही साथ ध्यान रखें, फोटो आइडेंटिटी कार्ड जो आपने अपने फॉर्म भरते वक्त मेंशन किया था उसको आपको लेके जाना है। ओरिजिनल कॉपी उस ओरिजिनल लेके जाना है, फोटो कॉपी नहीं लेके जाना है उसका। सो, तभी आपको एंट्री मिलेगा। उसके बाद और चीज आपको जो ध्यान देनी है that is entry. आपका एग्जाम 9:30 से स्टार्ट है मॉर्निंग सेशन, तो आपको 10 मिनट पहले एंट्री दी जाएगी, दैट इज ऑन 9:20, और इसी तरह आपको इवनिंग सेशन में भी एंट्री दी जाएगी। उसके अलावा ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम आता है, क्या लेके जा सकते हैं क्या नहीं लेके जा सकते। Please do remember, mobile phone switch mode, switched off mode नहीं, किसी भी हालत में मत लेके जाना। और साथ ही साथ पेजर और कोई भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट और स्पेशली आपका पेन ड्राइव्स या स्मार्ट वॉचेस, आजकल इसका ट्रेंड चल रहा है, स्मार्ट वॉचेस लगता है कि it is it can be carried, but नहीं, स्मार्ट वॉचेस भी नहीं लेके जाना। और ब्लूटूथ डिवाइस और कोई भी ऐसी एसेसरी डिवाइस जो स्टोरेज हो, फॉर्म में हो, उसको नहीं लेके जाना। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि रिस्ट वॉचेस लेके जा सकते हैं, घड़ी पहन के जा सकते हैं? तो यस, आपको सिंपल रिस्ट वॉच अलाउड है। और ये ध्यान जरूर देना कि उसमें कोई भी एक्सेसरी ऐसी ना हो जिससे आप कम्युनिकेट कर सके। डिजिटल वॉचेस मत लेके जाना, सिंपली एनालॉग वॉच लेके जाना, सो that आपको प्रॉब्लम ना आए। वॉचेस अलाउड है as per instruction, simple wrist watch आप लेके जा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एक और चीज बता दूं आपको, ब्लैक बॉल पॉइंट पेन, जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं एग्जाम उनको एक कंफ्यूजन होगा, ब्लू पेन यूज करना है, ब्लैक पेन यूज करना है, तो यहाँ पे ब्लैक बॉल पॉइंट पेन ही यूज करना है आपको ओएमआर शीट को फिल करने के लिए। उसके बाद तो माइनर इंस्ट्रक्शंस हैं, बट इसको पढ़ना जरूर है आपको। ये मेजर इंस्ट्रक्शंस थी जो आपको मैंने बता दिया। आफ्टर दिस आप सिंपली क्लिक करेंगे येस के ऊपर और आपको लिंक आगे लेके जाएगा, जहां पे आप रजिस्ट्रेशन आईडी के थ्रू या रोल नंबर के थ्रू आपको मैसेज भी आया होगा, तो आप रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर भरें या रोल नंबर भरें तो आप आगे फर्दर पहुंच जाएंगे। सो यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन आईडी भरिए, डेट ऑफ बर्थ और अपना ये कैप्चा जो रैंडम इमेज आपको भरना है वो करें, सबमिट करें, then the procedure is solve. तो this is very simple, but yes, do not wait till the end, और जितना जल्दी हो सके उतना डाउनलोड कर, अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लें और साथ ही साथ उसमें अपनी इंफॉर्मेशन देखें करेक्टली फिल्ड है या नहीं है, और तो और सेंटर के बारे में जानकारी जरूर प्राप्त कर लें, कहाँ पे है, कैसे पहुंचना है, बिकॉज एंड टाइम तक वेट नहीं करना है, बिकॉज ये सारी चीजें आपको फर्दर टेंशन क्रिएट करेंगी, बट लास्ट स्टेज पे जाके आपको बिल्कुल फ्री माइंड से जाना है और कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। So that was a small video and Prince Civil Services की तरफ से सबको ऑल द बेस्ट। आप हमें सब्सक्राइब करें, हम इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल पे जाएं और वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा करंट अफेयर सीरीज का, एमसीक्यूज का। So you will find lot of videos. तो please follow us on YouTube, Facebook, Telegram, Instagram for all the latest information. So that was a small video and thank you. Thank you for watching this video. All the best to all the aspirants. Thank you.